आज हम लोग एक gjजब का chapter शुरू करने जारे हैं, आज हम लोग एक बहतरीं chapter शुरू करने जारे हैं, ellips, जैसे मैं पढ़ारा हूं, इसको वैसे पढ़ना है, शायद ही इसका कोई question आप में ते गलत होगा, आप चाहेंगे कि गलत हो, लेकिन गलत हो नहीं पाएगा ellipse ellipse के बारे में बहुत सारी जानकारी आप लोगों को है लेकिन eccentricity हमेशा 0-7 के बीच में पैरा बोला पढ़ते वक्त कहीं पर भी eccentricity का विचार मन में नहीं आता क्योंकि पैरा बोला की eccentricity हमेशा 1 रहती है लेकिन ellipse पढ़ते वक्त हमेशा eccentricity का विचार मन में लाना परेगा क्योंकि इसकी eccentricity 0-7 के बीच में कोई भी number हो सकती है अब से पहले आपने बात करेंगे standard ellipse बिलकुल मैं जैसे जैसे समझाऊंगा बिलकुल वैसे वैसे समझेंगे सारी बात अपने आप समझ में आ जाएगी standard ellipse की equation होती है x square by a square y square by b square equal to 1 अगर यह standard ellipse है तो a greater than b होता है बिलकुल ध्यान रखें standard ellipse तभी कहलाएगा जब a greater than b होता है क्योंकि standard ellipse और non-standard ellipse में algebraically तोर पर कोई अंतर नहीं होता उन दोनों की algebra same होती है क्योंकि दोनों की equation same होती है यह होता है standard ellipse इस standard ellipse देखते ही सबसे पहली चीज जो आपको नजार आनी चाहिए सबसे पहली चीज जो easily दिख जानी चाहिए वो है इसकी centricity इसकी centricity 1 minus b square by a square यह simple जी बात है छोटे को बड़े से divide कर देंगे यह centricity होती है यह ellipse कैसा दिखाई पड़ता है इसके बारे में detail मैं बात करने जा रहा हूँ और मैं चाहूं आप board पर ध्यान से देखे x y standard ellipse की हम बात करने जा रहे हैं यह x axis को कहा कटेगा जहाँ y 0 होगा और कोई भी curve y axis को कहा कटेगा जहाँ x 0 होगा अगर y को 0 कर दें तो x की value प्लस माइनस आ जाएगी ऐसा दिखाई पड़ेगा आपका standard ellipse यह x axis को कट करता है capital A a, 0 and a dash minus a, 0 पर y axis को कट करता है b, 0, b and b dash 0, minus b पर यह इस प्रकार्स इसको कट करता ellipse यह तो हो गया ellipse elliptical shape ellipse आई इसके focus, directrix और properties को जाने पर सबसे पहली चीज़ eccentricity बिलकुल याद होनी चाहिए ellipse के एक नहीं दो-दो focus होते हैं ellipse के एक नहीं दो-दो focus होते हैं एक focus a, 0 दूसरा focus s dash से denote होता है minus a, 0 इसके दो-दो directrix भी होते हैं एक directrix x equal to a by e और यहाँ पर दूसरा directrix x equal to minus a by e बिलकुल याद होना चाहिए इसके अंदर बहुत सारे बच्चे ऐसा सोचते हैं कि यह focus और यह directrix इधर का ellipse देता है यह आधा और यह focus और यह directrix इधर का आधा ellipse देता है ऐसा नहीं है इसके दो focus और दो directrix न कहकर आपको कहना चाहिए कि इसके दो focal directrix pair होते हैं it has क्या अंतर इस दोन बात में कहने में क्या अंतर इन दोन बात को कहने में सुनिये ध्यान से, it has two focal directrix pair, क्या अंतर ये दोनों बात को कहने हैं मैं बछाता हूँ, क्या अंतर है, अगर ये focus है तो ये line directrix है, ये कुछ भी नहीं है, ध्यान रखना इसके दो focal directrix pair होते हैं, इसके दो focal directrix pair होते हैं यानि अगर यह focus लेंगे तो यही directrix होते हैं और हर focus और हर directrix पूरा-पूरा ellipse देते हैं and every pair gives whole ellipse और पूरे-पूरे पूरा ellipse देते हैं यानि कहने का मतलब जो focal directrix property आप लिखते हैं अगर यहां पर एक point को थोड़ा दूर सरका लेते हैं अगर यहां पर यहां पर एक point को P लेते हैं तो PS और यहां से PS dash और यहां से इसकी perpendicular distance इस point को PM और यहां से इसकी perpendicular distance इस point को PM dash अब मेरी बात सुनेंगे जहां पर आप चाहें तो PS यह रंग ठीक नहीं है आप चाहें तो लिखें PS is equal to E times PM या लिख सकते हैं PS dash E times PM dash ध्यान देना यह एक focal directrix का pair है और यह focal directrix pair भी पूरा ellipse देगा यह एक focal directrix pair है और यह focal directrix pair भी पूरा ellipse देगा PS upon PM focus से दूरी divide by directrix से दूरी E के बराबर होती है यानि PS equal to E times PM तो PS equal to जब इस focus से दूरी ना पेंगे तो इस directrix से दूरी ना पेंगे जब इस focus से दूरी ना पेंगे तो इस directrix से दूरी ना पेंगे ऐसा नहीं सोचना है दो focus और दो directrix नहीं क्योंकि दो focus और दो directrix होते इसको focus लेने पर किसी भी line को directrix लिया जा सकता था लेकिन यह सत्य नहीं है इसके दो focal directrix पेर हैं जैसे ellips का कोई भी सवाल आ जाए और उसमें focus और directrix का जिक्र हो और यह न दिया गया हो कौन सा लेना है तो चाहे आप इस focus इस directrix को लेके कर लिजे चाहे आप इस focus इस directrix को लेके कर लिजे अगर यह point focus है तो यह directrix है यह फरजी line है और यह point focus है तो यह directrix है यह फरजी line है और अगर यह directrix है तो यह focus है यह फरजी point है और यह directrix है तो यह focus है यह फर्जी point है, ध्यान रखना इसमें directrix और focus का जोड़ा है जोड़ा, यह focus तो यह ही directrix, this is not the directrix, और यह focus तो यह ही directrix, this is not the directrix, अब जो focal directrix property है, ps upon pm equal to e, यानि ps equal to e times pm, वह आप चाहो इस focus directrix को लेकर लिख सकते हो, चाहो इस focus directrix को लेकर लिख सकते हो, यहाँ पर हर point की दो focal distance होगी, बोड़ पर घूरते रहें, बोड़ पर घूरते रहें, every point will have two focal distances, हर point की दो-धो focal distance होगी ps and decreased, फोकल distance का मतलब कहा है, distance from focus, अब दो-दो focus जोग दो-धो focal distance, अब आईए थोड़ा सा नाम करन की वर ध्यान देंगे, थोड़ा सा नाम करन करेंगे, सुने द्यान से जिस एक्सिस पर focus लाई करता है एक बात और एक्सिस चब्ड का मतलब हमेशा axis of symmetry ही होता है यह बिल्कुल मन में बिठा ले बार बार बोला नहीं जाता axis of symmetry मैथ में जब भी axis बोलते हैं उसका मतलब axis of symmetry है बाई देख भी सकते हो यह भी एक axis of symmetry है और यह भी एक axis of symmetry है जिस axis पर focus lie करते हैं वो कहलाती है major axis वो बड़ी होती है और जिस axis पर focus lie नहीं करते हैं वो कहलाती है minor axis major axis की लंबाई major axis की लंबाई 2a होती है minor axis की लंबाई 2b होती है major axis लिखने के लिए बड़ा M बड़ा A लिखता हूँ मैं आम तोर पर और minor axis लिखने के लिए छोटा M छोटा A लिखता हूँ मैं major axis की लंबाई 2a होती है minor axis की लंबाई 2b होती है major axis minor axis together कहलाते हैं major axis and minor axis together known as principal axis जैसे इस इलिप्स के लिए हम बोलेंगे कि इसके principal axis खुद x-axis y-axis हैं इसके principal axis खुद x-axis और y-axis हैं इसका मतलब कि major axis, minor axis और y-axis एक और चीज एक मेजर axis और minor axis का जो intersection point होता है वो कहलाता है center बिलकुल धियान रखें कि center is intersection point of major and minor axis center जो है वो major और minor axis का intersection point है center का चिक्र पैराबोला में क्यों नहीं आए गुरू जी वहाँ तो center की बात ही नहीं कि इसलिए नहीं कि center की बात कि जो conic section होते हैं conic section दो प्रकार के होते हैं एक होता है central conic और एक होता है non-central conic central conic का मतलब simple सा है जिसका center हो non-central conic का simple सा है does not have center central conic का example है ellipse and hyperbola इसलिए इसके अंदर center की बात होगी non-central conic का example है पहरा बोला इसलिए इसके अंदर कोई center की बात नहीं होती है अच्छा center निकालना बहुत असान है center निकालना बहुत असान है important बात यहां लिखाने जा रहा हूं for any general central conic कोई भी general अगर central conic है अगर यह central conic है अब यह कैसे पता लेगा गुरू जी central conic है की नहीं बहुत असान है दो ही तो central conic है parabola और hyperbola और second degree कर वो sorry दो ही central conic है ellipse और hyperbola और यह second degree equation कब ellipse और hyperbola represent करती है यह आपको already known है जान रखें अगर यह central conic दे रही है इसे कोई बरबाद सी equation दे दी गई ऐसे कोई फालती सी equation दे दी गई अब वो central conic तो है याने ellipse और hyperbola तो है तो center कैसे निकालेंगे चुटकी बजाने से भी आसान है for any central conic इसको differentiate करें x के respect में partial differentiate और इसको differentiate करें y के respect में partial differentiate आपको दो लाइने में लेगी we get two lines whose intersection point is center तो अगर ब्रह्मांड के कोई भी central conic given हो अब एक बात और बता दू पूरे ब्रह्मांड में दो ही central conic है ellipse और hyperbola और कोई नहीं है यह मत सोचना कि इसकी अलामा भी होगा बां बस दो अगर कोई भी central conic है कहने का मतलब अगर कोई भी lips or hyperbola given है तो आप उसका center चुटकी बजाने से भी पहले निकाल सकते हैं पहले center निकालें फिर चुटकी बजाएं अच्छा center कैसे निकालेंगे पूरी equation को x के respect में partial differentiate कर दीजिए पूरी equation को y के respect में partial differentiate कर दीजिए दो lines मिल जाएंगी उनको solve कर लिजिए उनका intersection point center है यह एक बहुत important बात है और यह बात आपको ध्यान रखनी चाहिए कि अगर कोई भी all to all to central conic आजाता है तो कैसे निकलेगा उसका center अच्छा यह तो एक central conic की बात इसलिए आ गई तो कि हमने center की बात की और मैं यह बताना चाहता था कि पैरा बोला इसके दो focus दो directrix ऐसा नहीं कहना चाहिए दो focal directrix pair है ऐसा कहना चाहिए अच्छा हर point के दो-दो focal distance होगे ps और ps dash अब जड़ा बोड पर देखेंगे यही वक्त पर देखने सुनने का मान लिजे p point अगर x1 y1 है तो यह जो दूरी होगी यह x1 हो जाएगी और यहां से यह दूरी a by e हो जाएगी और यहां से यह दूरी भी a by e हो जाएगी अब जड़ा गूरने का वक्त आ गया है आव मिल जुल के गूरें इसको अगर मैं ps को लिखना चाहूं तो e times pm आ जाएगा अब pm लेंग्ध को देखें तो यह आजाएगा A by E minus X1 भाई A by E में से X1 घटा तो PM आ गया यह तो कोई खाथ बात नहीं बता है गुरुची आपने A minus E X1 रटा हुआ होना चाहिए क्यों रटा हुआ होना चाहिए मैं समझाता हूँ रुख जाओ P S dash E times PM dash PM dash की बात करें A by E plus X1 वा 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 A by E plus X1 यानी A plus E times X1 रटा हुआ होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए positive focus से दूरी A minus E times X1 और negative focus से दूरी A plus E times X1 रट लो positive focus度 मतलब याद हो ऊ तैरी आँखों ने आज सुबा सुबा क्या देख लिया every point will have two focal distance and ps plus ps dash 2a के बराबर यानि बड़ी मा के बराबर हर point के दो-दो focal distances है और दोनो focal distances का sum constant होता है major axis के बराबर हर point के दो focal distances है और दोनो focal distance का sum constant होता है बड़ी मा के बराबर एक आखरी चीज छोटी से और बता दी जाए यहीं पर latest rectum latest rectum के end point बता देने चाहिए यह देखिए यह है latest rectum यह है latest rectum latest rectum का x coordinate अगर इस point की हम बात करें इस point की बात करें यह वाले point का x coordinate a e हो जाएगा अब x coordinate पता लग गया तो गुरू जी y coordinate कैसे निकालोगा कैसी बात करते है यार हमको कर्व की equation ही पता है तो x coordinate अगर a square a e आ गया a square कट जाएगा 1 minus e square आ जाएगा तो y square b square b square by a square b square by e तो x coordinate a e और y coordinate b square by e latest rectum का यह वाला end point a e कॉमा minus b square by e यह वाला end point भाई साब minus a e कॉमा b square by e यह वाला end point भाई साब minus a e कॉमा minus b square by e length of latest rectum रटी भी होनी चाहिए length of latest rectum is nothing but 2b square by e यह हो गई standard ellipse के बारे में ठीक ठाक जान करें मुलाकात करी है अभी थोड़ा सा जाना पहचाने हैं कहां पर क्या है क्या चीज है जान गए हैं अब पहले non standard ellipse से मुलाकात करेंगे फिर धीरे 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 चेप्टर आके बढ़ेगा कोपी करिए हाँ standard ellipse देख लिया और standard ellipse के साथ जुड़ी बहुत सारी बाते भी देख लिया आराम से दिरे दिरे पहले परिचे करेंगे पहले परिचे करेंगे फिर equation equation बनाएंगे अब second important बात मैं बताने जा रहा हूँ non standard ellipse standard ellipse और non standard ellipse में algebra का अंतर नहीं होता यानि दोनों कि एक्वेशन सेम ही दिखाई पड़ती है फरक इस बात कर होता है कि non standard ellipse में बी यह से बढ़ा होता है डिको standard ellipse और non standard ellipse में है अशच कोई बहुत ज़या अंतर नहीं है standard ellipse और non-standard ellipse में मेचर अंतर है का अभी बड़ा है कावी cả यु औरamp करें श्रॉ अंतर के कारण अजम के फॉर्मूला अंतर नहीं मारे आता है सबसे पहले जो चीज मारे में मारे गी वो आएगी एसंटिसी जम को फॉर्मूला सैंटिसी जम का खॉर्मूला होता है वन माइनस ए स्क्वेर बाई बी स्क्वेर मैंने तो सिंपल सा रटा हुआ है वन माइनस छोटा डिवाइड़ेड़ बाई बढ़ा ओवियस सी बात है कि यह बड़े को अगर छोटे से डिवाइड कर दोगे तो यह वन से बढ़ा हो जाएगा और इसेंट्रिसिटी को बहुत अच्छे देख चुके हैं इसमें उतना टाइम नहीं लगता है यह कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा वर्टिकल इलिप्स यहाँ पर आईए पॉइंट्स को मार्क करें अभी भी ए ए कॉमा जीरो ए डैश माइनस ए कॉमा जीरो बी जीरो कॉमा बी डैश जीरो कॉम बी ए और यह वाला फोकस हैस डैश यह वाला फोकस हैस डैश जीरो कॉमा माइनस बी यहाँ पर डाइरेक्टरिक्स वाइक्वल टू बी बाई यहाँ पर डाइरेक्टरिक्स वाइक्वल टू माइनस बी बाई आईए अब यहाँ नाम करन करें हलका सा यहाँ पर यह होगी आ आपकी major axis major axis जिस पर focus लाई करते हैं या यू कह लीजिए जो बड़ी होती है वो major axis यहाँ पर major axis की length कितनी to b यह होती है आपकी minor axis यहाँ पर minor axis की length कितनी to a यह हो गया center center पहले ही समझा दिया 0,0 major axis और minor axis का intersection point center यहाँ पर भी हर point के दो-दो focal distance होंगे और यहाँ पर भी ps plus ps dash 2b हमेशा major axis के बड़ाबर यह major axis 2b है चाहे standard ellipse हो चाहे non-standard ellipse हो दोनों ही ellipse में किसी भी point के दो-दो focal distance होंगे और दोनो focal distance का sum हमेशा major axis के बड़ाबर होगा हमेशा किसके बरापर मेजर एक्स के और यहां पर आईए लेटरस रेक्टम के एंड पॉइंट माक करें बड़े आराम से आप लेटरस रेक्टम के एंड पॉइंट निकाल सकते हैं यहां पर भी लेटरस रेक्टम के एंड पॉइंट आप बड़े आराम से निकाल सकते ह यह coordinate आ जाएगा A square by B, B यह वाला point आ जाएगा minus A square by B comma B यहाँ पर यह वाला point आ जाएगा minus A square B, minus B, और यह वाला point आपका निकल के आ जाएगा minus A square by B नहीं, plus A square by B, comma minus B यहाँ पर अगर आप length of later spectrum की बात करेंगे, जो length of later spectrum है, वो निकल के आएगी आपके पास 2 A square by B यह लीजे हार point की दो focal distances यहाँ पर भी भूलने की जर रहत हैं नि फिर भी बोल देता हूं यह focus है तो यह direct tricks है और यह focus है तो यह direct tricks है यह direct tricks है तो यह focus है और यह direct tricks है तो यह focus है यहाँ पर भी दो focal directrix pair बनते हैं यहाँ पर भी major axis minor axis यहाँ पर भी major axis and minor axis together सब नाम करना सेम ही है together called principal axis यहाँ पर भी major axis minor axis together कहलाता है principal axis यह हो गई सारी बाते non-standard ellipse के बारे में, copy करिए तो भाई ellipse के अंदर दो focus, दो directrix और एक और नया शब्दा या center चुकि एक और नया शब्दा या center तो थोड़ा सहाम time center के साथ बिताएंगे understanding center आईए, center को थोड़ा समझे, center को दो-तीन तरीके से define किया जा सकता है लेकिन center की एक और बैतरीन definition हम लोग ध्यान रखेंगे यह देखिए, यह major axis, center को हम लोग define कर सकते हैं, center की एक definition तो यह है center की एक definition तो यह है कि intersection point of major and minor axis, एक definition तो center की यह है by the way, center की एक geometrical definition भी है, center की क्या geometrical definition है center की यह geometrical definition है कि center is a point which bisects every chord passing through it center एक ऐसा point है जो अपने से गुजरने वाली हर chord को bisect कर देता है अपने से गुजरने वाली हर chord का midpoint हो जाता है तो अगर कोई भी chord आकर अपन center से कीच रहे है तो center क्या हो जाएगा उसका midpoint ऐसा point कहलाता है center अब एक शब्द है center एक और शब्द निकल के आता है यहाँ पर अगर कोई बोले एलिप्स का डायामीटर तो घबडाने और रोने के जो रख रही है गुरुजे तो circle है circle नहीं है diameter के बात कैसी होगी diameter का मतलब है कोई भी chord जो center से निकले any chord passing through center is called diameter इसलिए circle के अंदर भी diameter अभी next point में circle और centricity कवर करूँगा अभी आप देखिएगा इसलिए circle के अंदर भी शब्द होता है center और diameter यह एक general शब्द है central conic के center से निकलने वाली कोई भी लाइन diameter के लाई यानि ellipse में भी होगा diameter circle में भी होगा diameter hyperbola में भी होगा diameter और diameter शब्द का इतना सा मतलब है क्या मतलब है diameter जब्द का any chord passing through center is called diameter तो ellipse के कितने diameter होंगे infinite diameter होंगे जहां पर माल लीजिए एक कोई diameter अपन लेते हैं let us take a diameter माल लीजिए एक diameter है माल लीजिए एक diameter है और यह जो diameter है यह diameter angle theta बनाती है तो मैं इस diameter का length निकालना चाहता हूँ बहुत आराम से इस diameter की length निकाल सकते हैं आईए diameter की length निकाले सुनों यह सेंटर है C, इस पॉइंट को P, इस पॉइंट को Q कह दो, तो लेंग्थ PQ हो जाएगी, जिसको टू टाइम से CP भी कह सकते हैं, क्यों भाया, तो कि सेंटर जो होगा, वो इसका मिड़ पॉइंट होगा, तो इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, थोड़ी देर के ल लेंग्थ को R कह दिया, तो P पॉइंट हो जाएगा, R cos theta, R sin theta, अब यह R cos theta, R sin theta, यह point P, तो इलिप्स के उपर होना चाहिए, यानि इसको इलिप्स में रग, यहाँ पर इलिप्स लिया गया है, X square by A square, Y square by B square equal to 1, तो यह R point अगर इलिप्स के उपर रग दीजे, R square cos square theta by A square, plus R square sin square theta by B square, equal to 1, तो यहाँ से 1 by R square की वैलू, आजाएगी, B square cos square theta, A square sin square theta, upon A square into B square, तो R की वैलू आगई, A B upon root of A square sin square theta, B square cos square theta, तो यह लिजे, length, 2 A B upon root of A square sin square theta, B square cos square theta, तो एक तो center समझा दिया, center की यह geometrical definition है, center एक ऐसा point है, जो कि अपने से गुजरने वाली हर cord को bisect कर देता है, अपने से गुजरने वाली हर cord का midpoint बन जाता है, तो कोई भी ऐसा point, जिसके पास यह property होगी, वो कहलाएगा center, और center से निकलने वाली कोई cord कहलाती है, diameter, तो अगर कोई आप से बोले, ellipse में एक diameter है, तो कुछ नहीं आर, 0,0 से निकलने वाली एक line है, और अगर वो theta angle बनाती है, उसकी length, याद होनी चाहिए, to a b upon root of a square sin square theta plus b square cos square theta, copy कर लिजे, center को भी समझ लिया, और एक और नया शब्द, diameter भी जान लिया, आई ये चौथा point देखे हैं, circle, ellipse and eccentricity, थोड़ा सा circle, ellipse और eccentricity, इन तीनों को cover करने वाला एक point बताने जा रहा हूँ, ध्यान देंगे, अच्छा एक बात और, कहीं पर अगर केवल शब्द ellipse लिखा है, और कुछ नहीं लिखा है, तो standard ellipse, यानि a greater than b, इसलिए उसको standard ellipse कहते हैं, यानि ये standard ellipse है, यानि केवल अगर शब्द ellipse लिखा गए, यानि क्या लेना है, standard ellipse, consider कीजिए, एक standard ellipse, अब अगर हम standard ellipse की बात कर रहे हैं, a, b से बड़ा है, तो इस eccentricity root of, 1 minus b square by a square हो जाएगा, देखिए, अगर a, b के बराबर हो जाएगा, तो ये circle बन जाएगा, a square, और circle की देखें, इस eccentricity किती होती है, 0, circle की eccentricity 0 हो गई फार्मुले से, यानि अगर circle को ellipse की निगा से देखें, तो circle के focus लिखो, पहला focus a e, 0, यानि 0, 0, दूसरा focus minus a e, 0, यानि 0, 0, यानि इसके जो दोनो focus हैं, वो coincide कर गए हैं, कहां पर, center पर, दोनो, directrix देखो, directrix, यानि इसका मतलब हो गया, both focus have coincided i8 center, अब जाएगा, directrix को देखो, directrix एक equation x equal to a by e, यानि कहने का मतलब x equal to palace infinity, और दूसरी x equal to minus a by e, यानि x equal to minus infinity, इसका मतलब और directrix, i8 infinity, यानि circle जो होता है, अगर उसको ellipse की निगा से देखा जाए, अगर उसको ellipse की निगा से देखा जाए, तो इसके दोनो focus center पर ही आ चुके हैं, और directrix एक उदर infinity पर, और एक उदर infinity पर, तो circle, if seen as special case of ellipse, will have both focus, i8, its center, and directrix, and directrix, i8 infinity, तो दोनो focus center पर आ जाएंगे, और directrix, infinity पर आ जाएंगे, अगर आप circle को ellipse की तरह देखना चाहते हो, यहां से एक बात और देखो, ellipse कैसे vary करता है, इस centricity के साथ, देखे द्यान से, इधर देखे, इधर देखे, यह ellipse है, और यह circle है, अंदर की और जाने पर, eccentricity बढ़ती है, देखो ध्यान से, इसकी eccentricity कितनी है, zero, circle की eccentricity कितनी है, zero, circle की eccentricity बिल्कुल zero है, तो eccentricity कम होगी, तो bulginess ज़्यादा होगी, ज़्यादा गोल होगा, गोलाई की तरफ जाएगा, इसे मेरी कमर की eccentricity, zero को tend करने वाली है, थोड़ी सी ही बच्ची है, और जितना पतला होगा, जितना इसलिम होगा, eccentricity उतनी ज़्यादा होगी, वन की तरफ होगी, अगर eccentricity tending to zero, that is, towards circle, eccentricity tending to one, that is, towards line, eccentricity कम यहाँ बढ़ रही है, दिरे दिरे, eccentricity zero मतलब circle, थोड़ी सी कम और कम, जब eccentricity one के बहुत करीब होगी, जब eccentricity one के बहुत करीब होगी, तो बिल्कुल ऐसे बिल्कुल line की तरफ आ जाएगा ellipse, ऐसे, ऐसा दिखाई पड़ेगा ellipse, इसकी eccentricity, tending to one समझ लेजे, ऐसे, तो यह eccentricity और ellipse में relation होता है, eccentricity zero होती है, तो bulge भड़ता है, eccentricity one के करीब होती है, तो bulge कम हो जाता है, पतला पाना जाता है उसकी अंदर, यह हो गया, मैंने आपको समझाया थोड़ा सा, circle ellipse और eccentricity, circle को ellipse की तरह देखें, तो कहां है उसके focus, कहां है उसके directrix, और ellipse का eccentricity जाथ क्या relation होता है, किस ellipse की eccentricity जादा, कि ellipse की eccentricity कम, eccentricity is zero, मतलब goal, तो zero खुद क्या होता है, goal, zero खुद क्या होता है, goal, eccentricity is zero यानि goal, और eccentricity one, one खुद क्या होती है, dundee, one क्या होती है, dundee, eccentricity is zero, गोलाई की तरफ, eccentricity one, dundee की तरफ, तो this is the variation, of the shape of ellipse, with eccentricity, copy करें, ellipse की basic basic बाते अभी चल रही हैं, अब ellipse के साथ जुड़ी हुई एक और बहुत important बात, standard ellipse देख लिए आपने, non-standard ellipse देख लिए आपने, standard और non-standard ellipse देख लिने के बाद, थोड़ा center के बारे में जान लिया, डायमेटर के बारे में जान लिया, length of diameter जान लिया, उसके बाद आपने थोड़ा circle को देख लिया, कि अगर circle को ellipse की तरह सोचा जाए, तो कहां है focus, क्या है eccentricity, कहां है directrix, वो सब भी देख लिया, और साथ में ही भी देख लिया, कि eccentricity का, इस ellipse के shape के साथ क्या रिष्टा है, E0 यानि 0, E1 यानि line की तरह, अब हम बात करेंगे कुछ विशेश चीदों की, auxiliary circle, eccentric angle, corresponding points, बिलकुल ध्यान देंगे, auxiliary circle, eccentric angle, corresponding points, अब हम इनके बार इम बात करने जा रहा है, बिलकुल ध्यान देखेंगे, auxiliary circle की definition बिलकुल सिंपल सी है, drawn on, major axis, as diameter, is called, auxiliary circle, major axis को diameter मानके बनाया गया circle, कहलाता है auxiliary circle, हाई ये standard ellipse के बारे में बात करें, बिलकुल ध्यान देखेंगे, ये है हमारा standard ellipse है, और इसकी major axis को, diameter मानके बनाया गया circle, इसकी major axis को, diameter मानके बनाया गया circle, auxiliary circle के बात करेंगे, इसका मतलब clear हो गया, कि auxiliary circle की equation, x square plus y square equal to a square हो, auxiliary circle, auxiliary शब्द का मतलब होता है, helping, auxiliary unit, helping unit, auxiliary शब्द का मतलब भी helping, तो ये real में बहुत help करने वाला है, बहेंकर help, तो auxiliary circle की, परिभाशा बड़ी simple है, major axis को diameter मानके, बनाया गया circle, auxiliary circle क्या लाएगा, तो हमने auxiliary circle समझ लिया, अगला शब्द है, eccentric angle, eccentric angle बहुत अज़ा सान है, और यही पर, parametric equation की बाद भी कर लेंगे, कहें उसको छोड़ेंगे, parametric equation, बोड़ पर ध्यान देंगे, दूसरा शब्द है, eccentric angle, बहुत असान सा शब्द है, auxiliary circle के किसी भी point को, auxiliary circle के, auxiliary circle के किसी भी point को, अगर origin से center से जोड़ दो, तो positive x axis के साथ बनने वाला angle, eccentric angle कहलाता है, join any point on auxiliary circle with center, the angle with positive x axis, this is called eccentric angle, ध्यान रखना, eccentric angle को define किया जाता है, auxiliary circle की मदद से, वैसे भी, auxiliary मतलब ही है, मददगार, तो आपन इसेंटरी के अंगल को define ही करेंगे, auxiliary circle की मदद से, इस बात को बिलकुल ध्यान रखें, तो auxiliary circle की मदद से, define किया जाता है, eccentric angle, और define करना बहुत जदा आसान है, define करना बहुत जदा आसान है, define करना जदा जदा आसान है, auxiliary circle के किसी भी point को, आप center से जोड दीजे, वह जो angle बनाती है, positive x axis के साथ, वह जो angle बनाती है, positive x axis के साथ, वह कहलाता है, eccentric angle, अगला शब्दाता है corresponding point अग लेक कर रहा है वीडियो net net बंद कर दो, चार्ज बलेगा clear, आएगा, एक माट रुकें अभी सही आरहा है बच्चो पलार आरहा है, एक माट रुक जाए, एक माट रुक जाए, एक माट रुक जाए यांसे यह हो गया eccentric angle eccentric angle define करना बहुत जोड़ाईजी है auxiliary circle के किसी भी point को आप center से जोड़ दीजे वह जो angle बनाएगा वह कहलाएगा eccentric angle अगला important शब्द है corresponding point प्लीज ध्यान से देखेंगे और सुनेंगे दो point corresponding point कहलाते हैं दो point corresponding point कहलाते हैं अगर एक ellipse पर हो और एक auxiliary circle पर हो ध्यान सनना एक ellipse पर हो और एक auxiliary circle पर हो ध्यान सुने पहले सुन लीजे फिर मा बताता हूँ सुन लीजे पहले पहले corresponding points सुन लीजे two points called corresponding points two point call corresponding points if number one one on ellipse and one on auxiliary circle एक ellipse पर है और एक auxiliary circle पर है number two line joining them perpendicular to major axis उनको जोडने वाली line major axis के perpendicular हो तीसरा on same side of major axis और वो major axis के same side हो तीन बाते होनी चाहिए ध्यान से देखे ध्यान देखे एक ellipse पर हो एक auxiliary circle पर हो उनको जोडने वाली line major axis के perpendicular हो और दोनो major axis के same side हो अब मैं corresponding points को ऐसे हरे पेंसे नई इसी पेंसे कर देता हूँ देखो ये सारे corresponding points कहलाएंगे जिनको मैं जोड रहा हूँ क्योंकि ये सारे corresponding points कहलाएंगे क्योंकि ये एक ellipse पर है एक auxiliary circle पर है दोनो major axis के same side हैं और इन दोनों को जोडने वाली line major axis के perpendicular है ये दोनों point कहलाते हैं corresponding point ये आपस में corresponding है ये आपस में ये आपस में ये आपस and so on ध्यान देना है corresponding point के definition पर दो point एक दूसरे का corresponding point कहलाएंगे अगर एक ellipse पर हो एक auxiliary circle पर हो एक ellipse पर होना चाहिए एक auxiliary circle पर होना चाहिए उनको जोडने वाली line perpendicular होनी चाहिए major axis के उनको corresponding point को जोडे तो major axis के perpendicular हो और दोनो points major axis के same side में हो यानि या तो दोनों point major axis के उपर उपर या दोनों point major axis के नीचे नीचे ये होती है corresponding points के definition एक आखरी चीज़ यही पर बज गई pyrametric equation बताए भी ना तो मानेगा नहीं मेरा मन आईए pyrametric equation की बात करें अब मेरी बात सुने ये आपका auxiliary circle है auxiliary circle का radius कितना है a और ये angle theta तो ये वाला point बहतरी a cos theta comma a sin theta तो इसका जो corresponding point आएगा ये है इसका x coordinate तो same ही रहेगा देखो ध्यान से सारे corresponding point का x coordinate same रहता है तो x coordinate तो a cos theta आगया अब y coordinate कैसे निकालें रोने की जोरत नहीं है क्योंकि आपको ellipse की equation बता है x square by a square y square by b square equal to 1 x को a cos theta रख दें तो y आजाएगा b sin theta यही है parametric equation of ellipse कहने का मतलब any point on ellipse can be taken as a cos theta comma b sin theta यहाँ पर मैं एक बात बताना चाहूँगा इसमें बच्चे बात इसे बताने लाइक है नहीं लेकिन बताऊंगा नहीं तो मन नहीं मानेगा अगर मान लीजिए ellipse के उपर एक point आपने ले लिया a cos 30 comma b sin 30 कहां है 30 degree ऐसा मत करना कि इसको इससे जोड़के 30 degree ना कहां है 30 degree इसका auxiliary circle बनेगा auxiliary circle पर इसका corresponding point आएगा और जो corresponding point एंगल बना रहा है वह है 30 degree कोपी करिए